इस बार 6 जुलाई को आसाड अमावस्या आ रहे हैं इस दिल दो शुभीयोग की बन रहे हैं आई वे पड़िक्चे से आनते हैं वह शुभीयोग इस बार 6 जुलाई को आ रहे हैं इस योग में पित्रों का पूजन तथा भगवान शिव शंकर का पूजन करना चाहिए हैं बार 6 जुलाई हैं उसे बड़ा लाग मिलता है जिस प्रकार अमावस्या का अधिकर महत्व कहां गया है पित्रों का पूजन के लिए इसलिए पित्रों का पूजन इसमें विशेश फलदाई होता है पित्र भक्ति को धन्यद्धान ने तरह एश्वद की प्राप्ति होती है इस प्रकार इसमें पित्रों का पूजन करकर फगवान सीव का पूजन करें उससे अत्यादिक लाप प्राप्त होता है धन्धान की प्राप्ति होती है और एक सुखों की प्राप्ति होती है और जो पित्र भक्त हो उसे अमावस्या को तो अवस्यी पित्र के लिए तरपन कर सके तो वह वड़ा अच्छह वता है जिससे पीत्र प्रशन्द होते हैं तो देवतावशी प्रसंद होते हैं इस प्रकार अम्मा उस्या के दिन पित्रों को सांत्ट करने के लिए गरीबों कोदान भामनों कोदान तथा असायों की सेवा करना बड़ा उत्तमकाद कहा गया है और अम्मावस्या के कार्व करने पर अनेक प्रकार का लाव प्राप्त होता है तथा भगवान सीव के पूजन से समस्ते इस्वर्ण प्राप्त होता है पित्र भक्ति करें तो बड़ा उचित कहा गया है इस प्रकार पित्र रो के लिए अम्मावशा शेश तथा असारी अम्मावश्या इसमें ध्रू योग बन रहा है तो वह बड़ा लाफ कर रहेगा और सीव वास उसन हो रहा है तो सीव भगवान का पूजन इसमें बड़ा मुख्य कहा गया है इस झाल मुख्य करो